गाईस आज की इस वीडियो में आप लोग देखेंगे डियाबली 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 के गोच है से मॉमेंट्स जफे ग्रेसलर्स मैच के बीच में किया बहुत ही बरी गलती और इस लिस्ट में रुमर डिंग्स और रौन्डर राउजी की भी नाम है तो दिर कीज़ बत की स चलिए शुरू करते हैं गाइस डियाबलोबली की पीपेड़ मानीं दा बैंक में हुआ था एक मैच नायजेक्स और रावडी रॉंडा रावजी की बीच और उस मैच में एक मोमेंट पर रॉंडा का पारवावं दा नायजेक्स और रॉंडा जैसे खारें उन्हों के कि तब बुरिंग से नीचे गिर गये मतले कुँआ को चक्कर आई थी गाइस और रसली में हुआ थे एक मैच रॉंडा रिंग वर्सेस दी अन्डाटेकर के बीच और उस मैच में रॉंडा रिंग स्पाइट के एक मोमेंट पे बहुत कोशीर काना के बाब वुजूद भी अ फ्रेंड्स 30-0 मेर रॉयल्लमकल एलिमिनेशन मैच में 500 नमर पर एंट्री केया शाषा बैंक और नमर टू में आई मिलीना और मिलीना के एंट्री बहुत बरिया थी और मिलीना बहुत खुश भी थे लेकिन इस मैच में एक बहुत हो गई और जैसी के आप देख सकते हो कि ज फ्रेंड्स, फीमियल रोयलमल मैच में दा बैड़ेस्ट मन ऑन दा प्लैनेट रावड एर अंडर रावजी रिटान किया और रोयलमल जीती भी। लेकिन जीतने के बाद जब रस्लमीनिया साइन के तरह विशारा किया तब पायरोस चालू हो गई। और इसी समय रस्लमीनिया क इस साइन पर आख लग गई जो कि अब क्लियरल इस वीडियो में देख सकते हो। फ्रेंड्स, WWE में कोफी किंग्स्टोन बहुत सरे रोयलवल मैच में इंट्री कर चुके हैं। और सबी रोयलवल मैच में कोफी किंग्स्टोन बहुत ही आजिया वजीब तरिकों से खुद को एलिमिनेट होने से बचाया था। लेकिन इस रोयलवल मैच में कोफी किंग्स्टोन से भी बहुछ हो गई। किको जब केवी रोमेंस कोफी को रिंग से पर अटाक किया तब कुछ सेगंड्स के लिए कोफी किंग्स्टोन का पैर ग्राउंड पर टाच हो गई। लेकिन कोफी किंग्स्टोन पूरी कुक्षिश की ताकि बेलिमिने ना हो सके। फ्रेंड्स इस पिपर में हुआता है एक मिक्स्ट अक्टिम मैच मिस एन मारीज वर्सेस बेज़ फिनिक्स और एज। और इस मैच में पहले गलती किया कॉमेंटेटर कोरी ग्रेब्स। कोरी ग्रेफ्स मारिस को बोले की बो एच की बीवी है जो कि अप्लियली सुन सकते हो और इसके बाद मारिस का कप्र अपने जगह से थोड़ी दरुदर हो गई और गाई सही तक तक आज के ये वीडियो और आपकी सबसे कोमें से बाच सबसे ज़्यादा फणी था एक कोल में ज़रूर बताना और वीडियो पसंद आई तो एक लाइक, कोमेंट, सस्क्रेब ज़रूर करना मिल तो एकली वीडियो पे, थेंक्स पर वाचिंग